Hello friends, welcome to Mamta Mishra and cooking. Friend, आज हम लोग बहुत ही healthy टेस्टी आलू मसाला सैंडविच बनाने वाले हैं, जो बच्चों को और बड़ों को सबको बहुत पसंद आता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। इसे आप बिना किसी ग्रिल, टोस्टर या माइक्रोवेव के सिंपल तवे पर बहुत आसानी से बना लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। पोटैटो या aloo sandwich बनाने के लिए हम सबसे पहले एक पैन लेंगे और उसका मसाला तैयार करेंगे। उसमें दो से तीन चम्मच हमने सरसों का ऑयल डाला है। आप दूसरे कुकिंग ऑयल भी डाल सकते हैं। और इसमें एक चम्मच मैंने जब तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें जीरा डालेंगे। दस जीरा डालने के दस सेकेंड के बाद हम लोग इसमें कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बिल्कुल मत डालिएगा। और फिर एक बारीक चॉप किया हुआ प्याज हम इसमें डालेंगे। एक से दो मिनट तक हम इसको अच्छी तरह से भूनेंगे जिससे कि प्याज का कच्चापन निकल जाए। सैंडविच में सबसे ज़रूरी ये मसाला तैयार करना ही होता है। मसाला जितना टेस्टी बनेगा सैंडविच उतना ही टेस्टी बनेगा। तो आप मसाला को अच्छी तरह से बनाइएगा। हाँ देखिए ये दस ये एक मिनट हो गया है मेरा और इसका प्याज भी आपको दिख रहा होगा कि थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो गया है। अब हम लोग इसमें लहसुन और अदरक को डालेंगे। लहसुन अदरक को अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया है और लहसुन को छोटा छोटा टुकड़ा में कट कर लिया है। और इसके भी कच्चापन को निकालने के लिए, मतलब ख़त्म करने के लिए एक से दो मिनट तक इसको भी भूनेंगे और इसको लगातार चलाते रहिएगा क्योंकि ज़्यादा लाल नहीं करना है हमें। अब हम लोग इसमें गाजर ग्रेट किया हुआ या फिर आप छोटे-छोटे टुकड़े में कट करके भी गाजर को डाल सकते हैं। और ये मैंने थोड़ा सा आ, ये क्या बोलते हैं, कैप्सिकम या शिमला मिर्च पीला वाला वो डाला है और थोड़ा सा ग्रीन वाला जो कैप्सिकम होता है वो मैं डालूँगी। और साथ में मैं रेड वाला भी कैप्सिकम है ना, वो भी थोड़ा सा कट करके बारीक चॉप करके उसको भी डाल दूँगी। और इनके साथ ही हम जो स्वीट कॉर्न होता है ना, उसको मैंने थोड़ा सा बॉईल कर लिया था और फिर उसको भी हम थोड़ा सा इसमें डाल दे रहे हैं। स्वीट कॉर्न का टेस्ट मीठा मीठा बहुत ही अच्छा लगता है। और वैसे ये सब्जियां अगर पूरी अच्छी तरह से भुन जाए तो भी अच्छी बात है, और नहीं तो थोड़ा सा अगर कम भी पके ना तो भी मुंह में क्रंची जैसा आता है, बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो लेकिन आप इसको एक से दो मिनट तक अच्छी तरह से भून लीजिए। अब भूनते ही टाइम में आप थोड़ी देर में इसमें थोड़ा सा हल्दी आप आधा टेबल स्पून के करीब डाल दीजिएगा। और ये हमने थोड़ा सा गरम मसाला हाफ टेबल स्पून ही डाला है, ज़्यादा इसमें मसाले नहीं पड़ते हैं। और ये मैंने स्वादानुसार नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा। वैसे मैंने आधा चम्मच के करीब नमक डाला है। और अब हम लोग इसमें जो बॉयल किया हुआ आलू है ना, उसको डाल देंगे। और फिर सबको हम अच्छी तरह से मिक्स मिक्स करते हुए भूनेंगे। और ये भूनना मेरा दो से तीन मिनट तक चलेगा। अच्छी तरह से सबको आलू को आप ऐसे से मसल के जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ ना, आलू बॉयल्ड किया हुआ रहना चाहिए। और बॉयल्ड किया हुआ आलू ज़रूरी नहीं है कि एकदम मैश करके ही आप डालें, थोड़ा बहुत खड़ा भी रहेगा तो भी चलेगा। आप इस तरह से हाथों से जब दबाएंगे तो बड़े टुकड़े तो टूट जाएंगे और छोटे टुकड़े रह जाएंगे, और छोटे टुकड़े जब मुंह में आते हैं ना, बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरह से आप दबा दबा करके इसको आप अच्छी तरह से भून लीजिए और दो से तीन मिनट तक इसको भूनते रहिए। देखिए मैं थोड़ा थोड़ा प्रेस कर करके भून रही हूँ। इस तरह से भूनने से क्या होता है ना, पक भी जाती है चीज़ें और साथ में जो बड़े टुकड़े रह जाते हैं वो भी दब जाते हैं। तो अब हमारा ये बन करके बिल्कुल रेडी हो गया। अब हम इसमें थोड़ा अमचूर पाउडर डालेंगे। अमचूर पाउडर मैंने एक चौथाई चम्मच लिया है। आप अमचूर पाउडर भी एक बार टेस्ट कर लीजिएगा, अगर आपको कम लगे तो थोड़ा सा और ऐड कर दीजिएगा, नहीं तो इतना ही काफ़ी है, क्योंकि हम जब चटनी वगैरह लगाएंगे ना सैंडविच में तो उसमें भी खट्टापन तो रहता ही है। अब ये मेरा बन करके बिल्कुल रेडी हो गया। मैंने थोड़ा सा धनिया इसमें ऐड कर दिया है, बारीक चॉप किया हुआ, और इसको धनिया को भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी इसमें, जिससे कि धनिया अच्छी तरह से मिक्स भी हो जाए। और अब ये कुक हो गया है पूरी अच्छी तरह से। आप गैस को आप बंद कर दीजिए, जैसे कि मैंने बंद कर दिया है। और बस हमारा ये मसाला बन करके रेडी हो गया। इसको दो तीन मिनट के लिए ठंडा होने दीजिए और फिर हम लोग फिलिंग करने के लिए रेडी करेंगे। चलिए देखते हैं फिलिंग कैसे करना है। फिलिंग करने के लिए सबसे पहले हमें ब्रेड चाहिए और ब्रेड मैंने जो स्लाइस वाले ब्रेड होते हैं ना वो यूज कर रही हूँ। आप इसके जगह पे ब्राउन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं, वो और healthy होता है। तो मैंने, लेकिन मैं नॉर्मल ब्रेड लगा रही हूँ, यूज कर रही हूँ, जो कि चारों तरफ उपलब्ध रहता है। और उसके एक स्लाइस पे मैंने एक साइड में हरी वाली अपनी धनिया की जो चटनी होती है ना वो लगा दिया है। और दूसरे दूसरे जो स्लाइस रहेंगे ना उसके ऊपर मैं टमाटर सॉस लगाऊंगी। टमाटर सॉस की मैं रेसिपी आपको दे चुकी हूँ, मतलब पहले मैंने दिखा चुका है। अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जा कर के भी चेक कर सकते हैं, नहीं तो मैं आई बटन पर दे दूँगी, आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने एकदम अच्छी तरह से पूरा कवर कर दिया है। धनिया वाली भी चटनी को अच्छी तरह से कवर कर दिया है स्लाइस को, और ये रेड जो टमाटर सॉस है उसको भी कवर कर दिया है। अब हम लोग जो मसाला है ना, जो अभी बना करके मैंने रेडी किया है आलू मसाला, वो मैं एक साइड में ब्रेड पे लगाऊंगी। आ, मैंने धनिया के ऊपर डाला है, लेकिन ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप धनिया वाली चटनी के ऊपर ही लगाएं, आप टमाटर सॉस वाली ब्रेड के ऊपर भी लगा सकते हैं।
एक दूसरे के ऊपर ही तो लगाना है, तो आप दोनों में से किसी को एक को सेलेक्ट कर लीजिए और उसके ऊपर लगा दीजिए। और अब मैं जो टमाटर सॉस जिस साइड में लगाई हूँ ना, उसको उससे इस ब्रेड को कवर कर दूँगी। देखिए इस तरह से जैसे मैं दिखा रही हूँ। और ये मेरा मक्खन है, मक्खन को मैं मक्खन यूज कर रही हूँ। आप मक्खन नहीं है तो आप इसके जगह पे घी भी यूज कर सकते हैं। और आप कोशिश कीजिएगा कि मक्खन ब्रेड के चारों तरफ लगे, जितना अच्छा मक्खन लगेगा ब्रेड के ऊपर सीख के उतना ही अच्छा तैयार होगा। अब देखिए मेरा ये एक सैंडविच बनके मेरा रेडी हो गया है। और हाँ, ध्यान रखिएगा कि आप ब्रेड के एक ही साइड पे मक्खन या घी लगाइएगा और थोड़ा सा घी आप तवे पे इस तरह से जैसे मैंने फैलाया है उधर उस पर फैला दीजिएगा और उस साइड को ही आप रखिएगा जिस साइड पे आपने मक्खन नहीं लगाया है, वो नीचे रहना चाहिए, मक्खन नहीं लगने वाला साइड। और जिस साइड पे आप मक्खन लगा रहे हैं वो वो वाला ऊपर रहेगा। मक्खन या घी दोनों में से कोई भी आप लगा सकते हैं। और इसको कम से कम दो मिनट तक एक साइड में पकने दीजिएगा। इसके बाद इसको पलट दीजिएगा, जैसे कि मैं पलट रही हूँ। आप एक बार चेक कर लीजिएगा, अगर अच्छा गोल्डन हो रहा है तो आप इसको पलटिएगा, अगर गोल्डन नहीं हुआ है तो थोड़ी देर और 10 सेकेंड 15 सेकेंड और पका लीजिएगा। मेरा एक साइड का हो गया है गोल्डन, तो मैं इसको पलट दे रही हूँ। और इसी तरह करके मैं दूसरे साइड को भी गोल्डन होने तक पकाऊंगी। आ, दूसरा साइड भी हमें दो मिनट लगेंगे पकने में। दो मिनट हो गए हैं मेरे, ये देखिए। और हाँ, आँच स्लो रखिएगा, आप पूरा ब्रेड पकाते वक्त आँच को स्लो रखिएगा। स्लो आंच पे ही आपको इसको अच्छी तरह से पकाना है, तभी ये ज़्यादा कुरकुरा बनेगा, क्रिस्पी बनेगा। तो ये देखिए मैंने दोनों साइड को अच्छी तरह से आपको दिखा भी रही हूँ कि ये दिखने में कैसा लग रहा है और कितना अच्छा सिक करके तैयार हो रहा है। इसी तरह आपको आगे पीछे करके सेकना है। और ये जो मैंने अभी दिखाया ना वाइट पोर्शन, ये इसलिए थोड़ा सा रह गया है क्योंकि वहाँ पे मक्खन या घी कम लगा है। तो अगर आपको चाहिए तो थोड़ा सा मक्खन लगा करके आप वापस से इसको पलट करके सेक लीजिएगा, जैसा कि मैंने अभी पलट करके सेका है। इस तरह से आप पलट पलट करके, लेकिन हाँ बहुत सावधानी से इसको पलटिएगा, इसकी जो फीलिंग है वो गिरनी नहीं चाहिए। अब दोनों तरफ मेरे पक गया है, इसको मैंने तवे से नीचे निकाल दिया है और इसको आपको जैसा चाहिए वैसा आप इसको कट कर सकते हैं। और हाँ, बहुत सावधानी से थोड़ा सा हल्का प्रेस करके आप कट कीजिएगा। ये देखिए ये कितना क्रिस्पी है, काश कि मैं आपको दिखा पाती पास से, लेकिन जो भी है आप इसी तरह देखिए, आप बनाएंगे अपने घर पे तो आपको पता चल जाएगा। ये देखिए कितना मस्त कटा है ना, बहुत ही अच्छा बन के रेडी हुआ है। चलिए गार्निश करके या सर्व करके दिखाती हूँ आपको। ये सर्विंग के बाउल में मैंने दो छोटे-छोटे बाउल में मैंने दोनों चटनियाँ लेनी है, अगर आपको रिक्वायरमेंट हो चटनी की तो, नहीं तो हम तो ऐसे ही खाना बहुत पसंद करते हैं। ये देखिए मैं पास से दिखा रही हूँ, ये कितना रेल लाल लाल दिख रहा है, एकदम अच्छे से सिका हुआ है। तो आप इसी तरह अपने घर पे बनाइए, आप चाहे तो इसको इवनिंग में खाइए या मॉर्निंग में खाइए, लंच पे या डिनर में, जैसे मर्जी वैसे खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है।
आप एक बार बनाएंगे तो आपको लगेगा कि नहीं, ये तो हर बार बनना ही चाहिए। अगर आपको हमारी रेसिपी, हमारा चैनल पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट भी किया कीजिए और पास के बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए, जिससे न्यू नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसी के साथ ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।